तो स्टुडेंट्स वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल कॉमर्स विट कनोजयमा स्टुडेंट्स आज का जो हमारा टॉपिक है वो है असाइन्मेंट यह नेगोशेशन वाले चैप्टर में चल रहा है इसे प्रिविएस वीडियो जो हमने करिये वो नेगोशेशन क्या होता है हमने उसके बारे में पढ़ा अब हम करें असाइन्मेंट क्या होता है अब इसी वीडियो में हम करेंगे कि असाइन्मेंट और नेगोशेशन में फरक क्या होता है Negotiation का मिदल मीनिंग होता है Transfer करना Negotiable Instrument को Transfer करना एक परसन से दूसरे परसन को endorsement करना वो Negotiation कहलाता है Assignment में दिखते हैं क्या होता है और जो ये पूरा topic चल रहा है वो हमारा Negotiable Instrument Act 1881 के अंदर चल रहा है ठीक है जो चलिए students without getting late Let's start today's topic assignment Assignment of any object Means a transfer of its title To another person Through a written and registered deed Under the transfer of property act देखिए Assignment का मिनिंग ये होता है कि assignment का मिनिंग है किसी object को Transfer करना किसी object का title है Transfer करना एक another person को Through a written and registered deed एक मिलब जो उसको Transfer करोगे न तो Return form में करोगे और डीड होएगी दोनों person के अंदर उसके भई इसके लिए इतना हम consideration पे कर रहे है दोनों चीज़ ये लिखा होगा डीड के अंदर और अंडर दा किस act के अंदर अंदर अंतर गताएगा ये Transfer of property act ठीक है यानि कि suppose करो मैं एक land खरीद रही हूँ किसी दूसरे person से ठीक है तो अब वो person यानि कि मेरे बीच में और उस person के बीच में एक return form में registry होगी registration deed होगी जिसके अंदर ये लिखा जाएगा कि ये जो टाइटल का transfer है उस बंदे के नाम से मेरे नाम पर transfer हो गया है और ये किस act के अंतरगत आता है ये Transfer of property act के अंतरगत आता है ठीक है आगे देखिए टाइटल of a negotiable instrument can also be transferred by assignment अब हमने बात करी वो जिसके एक प्रपर्टी की बात करी लेकिन ये Transfer of property act के अंदर negotiable instrument की transfer भी आती है यानि कि negotiable instrument का transfer भी assignment के तुरू किया जा सकता है टाइटल of negotiable instrument can also be transferred by assignment the assignee in this case even though he acquires all the rights of the holder does not become a holder in due course इसके अंदर जो assignee होता है assignee means जिसको वो दिया गया है ठीक है बहुत जिसके नाम पे वो transfer किया गया एक तरह से वो होता है assignee उस assignee उस case में even though he acquires all the rights of the holder चाहिए उसके पास सारे rights आ गया है holder के क्योंकि वो holding कर रहा है उस टाइम पे negotiable instrument के लेकिं फिर भी वो holder in due course नहीं बन पाता ठीक है he can file a suit on the instrument in his own name and it's entitled to receive or recover the amount due there on from the parties liable on the instrument वो क्या कर सकता है अगर वो इस instrument के regarding उसको payment नहीं होती तो वो उसके regarding case file कर सकता है और उससे जो भी जो भी parties के लिए लिए बाब होती उससे payment मांग सकता है ठीक है example देखिए अशोक डूए प्रोमीजरी नोट फोर रुपीज पान सो इन दा नेम ओफ रामकिशोर एक प्रोमीजरी नोट डू की डू किया अशोक ने किसके नेम पे रामकिशोर के नेम पे ठीक है रामकिशोर further sold द्षेंटर नोट to Rajendra नरोळ टोए separate contract of sale, Ramkishore जी ने और फिर वोबहेजरी नोट आगे क्या कर दिया सेल कर दिया और किस के, contract of sale के regarding ठीक है? एक दूसरा contract of sale किया उसमें वो आगे आगे वोबहेजरी होबह्पीजरी नोट आगे नेगोशेशन एंड सिंस ही वाज ओर इन डू को राइंडर नरूला है उसने जो नेगोशेशन के थू नहीं लिया है इसलिए वह ओर इन डू को दू दे रहें दे रहें उसको वह ओर अमाउंट की रिकवरी का टाइटल नहीं है देखो वह उसका वैसे मतलब बेशक चाहें वह ओर इन डू कोर्स नहीं बन सकता उसका चाहें वह अगे इंडॉर्समेंट हुआ है इसलिए लेकिन वह ओर जूर है उस नेगोशेशेबल इंस्ट्रूमेंट का होल्डर है उसके पास वह है तो इसलिए पेमेंट तो उसकी देनी असाइमेंट एंड नेगोशेशन नेगोशेशन और असाइमेंट के बीच में क्या डिफ्रेंस है इस नोट इसेसरी देट एट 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 नेगोशेबल इंस्ट्रूमेंट भी ट्रांसफर थो नेगोशेशन यह कोई जुरूरी नहीं है कि नेगोशेबल इंस्ट्रूमेंट सिर्फ negotiation के थूँप ही transfer होगा it can be transferred by assignment also assignment के थूँप ही यह क्या हो सकता है negotiate हो सकता है transfer हो सकता है in the same manner as any ordinary commodity under the transfer of property act जैसे transfer of property act के अंदर कोई भी commodity होती है land वगरा यह कुछ भी है हमारा अगर हम अपनी कोई विकल वगरा अपनी asset वगरा कोई बेचते हैं तो वो transfer of property act के अंतर आता है ऐसे नेगोशेवल इंस्टुमेंट को भी assignment के थूँप transfer किया सकता है ठीक है however there are certain differences between negotiation and assignment these are देखो लेकिन फिर भी जो assignment और negotiation में दोनों में काफी सारे differences हैं देखो कौन-कौन से differences हैं first one is need to transfer मतलब इसको transfer करने की जुड़त इन केस ऑफ नेगोशेशन एंडॉर्समेंट और डिलीवरी करना बहुत जुरूरी होता है in case of assignment all that is required is a written document with the signature of both the parties और assignment में क्या होता है यह सब चीजें एक डीड के अंदर लिखी जाती है registration होता है उसका दोनों से दोनों parties के signature होते हैं ठीक है document बना जाता है need of notice in order for the assignment to be complete and effective it is the duty of the transfer to inform the party level on the instrument the assignee has complete rights on the instrument whereas in case of negotiation no such notice is necessary assignment के time पे जो भी party जिसको payment करनी है उसको notice भेजना बहुत जुरूरी होता है कि आप liable हो आप इस person को pay करोगे लेकिन अगर negotiation के मामले में अगर बात ही जाए तो उधर ऐसा notice देने की कोई जुरूरत नहीं होती ठीक है attainment of better title in the case of negotiation the transferi gets a good title to the instrument which is free from all defects as he is the holder in due course even if the title of the transfer is defective देखो हमने ये बात करी थी कि holder in due course को जो भी चीज मिलेगी मतलब जो भी negotiable instrument मिलेगा अगर उसको title defective भी होगा तो भी holder in due course के मामले में वो defective नहीं माना जाएगा उसकी जो वो उसने जो अगर endorsement ली है ना उस चीज की तो वो good faith में माने जाएगी ये हमें बढ़ा हुआ है हमने in the case of assignment if the title of the transfer is defective लेकिन assignment के time पे अगर टाइटल जो है defective है transfer का तो अगर टाइटल जो है defective है तो असाइमेंट के अंदर जो टाइटल परसन होगा ये जिसको टाइटल के जा रहा है वो उसका टाइटल भी defective माना जाएगा ठीक है आगे ठीक है presence of consideration consideration मतलब किसी चीज के बदले में passive अगरा पे करना वो consideration होता है in the case of negotiation the presence of consideration is presumed whereas in case of transfer by assignment the presence of consideration has to be proved यानि कि उसमें नहीं मान दिखाई जाती consideration योगि वो आगे सिधा transfer के जाता है किसी काम के बदले लेकिन assignment के अंदर जब हम deed बनाते है तो उसके अंदर उसकी जो consideration होती है वो proved दिखाने पड़ती है as to be proved कितनी रुपे की है कितना क्या है उसके अंदर वो दिखाना पड़ता है ठीक है students तो I hope students आपको यह जो आज कर हमने topic किया है कि assignment क्या होता है लोगी negotiation हमने इसमें previous video में कर ले कि negotiation क्या होता है इसमें हमने पड़ा कि assignment क्या होता है तो I hope आपको यहां से समझ में आओ कि assignment क्या होता है example किया हमने एक assignment का और differences किये between assignment and negotiation के अंदर students I hope this video is useful for you and if you like my video then please share my video with your friends and also like and comment on my videos and also subscribe my channel commerce with kanoja ma'am and don't forget to hit the bell icon for the further notification of my videos thank you students